नमस्कार दोस्तों, मित्रों, इस समय पूरे राजस्थान में Rpsc 2ndgrade 2022 भर्ती प्रक्रिया काफ़ी चर्चा में बनी हुई है। अधिकांश अभ्यर्थी यही चाहते हैं कि इस भर्ती को सिरे से रद्द कर दिया जाए, ये भर्ती प्रक्रिया दोबारा से होनी चाहिए, दोबारा से कंप्लीट प्रक्रिया इसकी होनी चाहिए। लेकिन क्या इस भर्ती प्रक्रिया को रद्द करवाना सही है? क्या ये जो कदम होगा वो एकदम सही होगा? तो इस पर थोड़ा सा सोचने की ज़रूरत है। देखिए मित्रों, मैं जो कहने जा रहा हूँ, इस हो सकता है कि कुछ जो मित्र हैं इसमें मेरी बात से सहमत ना हो, उनको ये मेरी बात अच्छी ना लगे, लेकिन जो वास्तविकता है मैं वो आपको बता रहा हूँ। देखिए, निश्चित तौर पर राजस्थान में जो है पिछले आप काफ़ी समय से देखेंगे तो ये मामला रहा है कि हर पेपर जो है वो लीक हो रहा है और इसका सभी को विरोध करना चाहिए, क्योंकि ये इन पर लगाम लगानी ज़रूरी है। अगर ऐसा नहीं किया गया तो ये आगामी सभी भर्तियों में Paper Leak होते रहेंगे और एक पढ़ने वाले विद्यार्थियों के लिए एक बहुत बड़ा नुकसान यहाँ पर उठाना पड़ रहा है। लेकिन मित्रों, यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि रीट, रीट का Paper Leak हुआ और परिणाम ये हुआ कि रीट को रद्द कर दिया गया। लेकिन इस रीट को रद्द करने का परिणाम, दुष्परिणाम ये रहा कि रीट 2023 हो गया है और अभी तक वो रीट कंप्लीट नहीं हो पाई है। यानी उस रद्द करने के चक्कर में 2 से 3 साल आपको गंवाने पड़े हैं। साथ ही साथ वो अभ्यर्थी जिन्होंने इस पर जी जान लगा दी थी, जिन्होंने अपने घर बार परिवार सबको त्याग कर दिया था और बहुत ज़बरदस्त मेहनत की थी, जो बिल्कुल सिलेक्शन के दायरे में थे, उनका कभी आपने सोचा था कि उनका क्या हुआ, क्या बीती होगी उन पर, उनके परिवार वालों पर? हाँ, ये तय था कि अगर भर्ती जो पेपर है वो लीक हुआ है तो उसमें जो अयोग्य अभ्यर्थी हैं वो नहीं होने चाहिए थे। तो मेन जो जांच, मेन बात ये होती है कि आप जो मांग उठाइए वो है सीबीआई जांच की। आपकी मांग ये होनी चाहिए कि सीबीआई जांच हो, इस भर्ती प्रक्रिया की अच्छे से सीबीआई जांच हो और एक एक तह तक सीबीआई जाए और जो ये माफिया हैं, जो ये काम करते हैं, Paper Leak करवाने का काम करते हैं, उनको पकड़ा जाए, ठीक है। और उसके बाद डिसीजन लिया जाए कि पेपर कितने बड़े स्तर तक लीक हुआ है, ठीक है, वो देखना जाए। आपको भी पता नहीं है कि पेपर कितने बड़े स्तर पर लीक हुआ है, आप केवल एक हवा में ही बात कर रहे हो। और इसमें थोड़ी कड़वी लगेगी बात, लेकिन ये वास्तविकता है कि इसमें अधिकांशतः वो अभ्यर्थी हैं जिनका पेपर या तो ख़राब रहा है या जिन्होंने तैयारी नहीं की है। वो चाहते हैं कि ये भर्ती प्रक्रिया दोबारा नए सिरे से हो। लेकिन नए सिरे से होने का मतलब समझते हो कि ये भर्ती प्रक्रिया कम से कम 1 से 2 साल पीछे जाएगी और 2 साल पीछे जाने में वो अभ्यर्थी जिन्होंने अपनी जान लगा दी थी, जिन्होंने अपने घर बार को, पूरे परिवार को छोड़ा है, जिन्होंने अपनी पूरी मेहनत इस पर लगाई है, उनका क्या होगा?
तो इसीलिए पहले इसकी सीबीआई जांच होनी चाहिए, इसकी आपको डिमांड उठानी चाहिए, मेरा मानना यह है। ठीक है, हो सकता है कि अलग अलग अभ्यर्थियों की अलग अलग राय होती है, लेकिन मेरा मानना यह है कि इसकी सीबीआई जांच होनी चाहिए। ठीक है, और अच्छे से सीबीआई जांच हो, उसके बाद ये सीबीआई देखे कि वास्तव में कौन से Paper Leak हुए हैं। अगर जो Paper Leak हुए हैं तो उन पेपरों को रद्द किया जाए, न कि पूरी भर्ती प्रक्रिया को। ठीक है, जो Paper Leak हुए हैं उन पेपरों को रद्द किया जाए, और कितने बड़े स्तर पर लीक हुए हैं ये भी देखना है। अगर मान लो वो बहुत ही कम अभ्यर्थियों तक पहुंचे हैं तो उनको पकड़ा जाए, उनको पकड़ा जाए तो भर्ती प्रक्रिया पर असर नहीं होगा। लेकिन अगर मान लो एक बड़े स्तर पर ये लीक होते हैं तो निश्चित तौर पर भर्ती जो पेपर है जो लीक हुआ है उसको ही रद्द किया जाए, न कि पूरी भर्ती प्रक्रिया को। ठीक है, तो ये जांच आपकी होनी चाहिए, तो इस पर ये मांग आपकी होनी चाहिए। तो मेरा यही मानना है। तो आप थोड़ी सी हकीकत को पहचानिए कि पेपर रद्द करना किसी भी समस्या का समाधान नहीं है। आपको पता है कि दो हज़ार जो उन्नीस की रीट थी वो अभी तक कंप्लीट नहीं हो पाई है। ठीक है, तो अगर ये 2022 की रीट जो 2nd Grade है वो अगर रद्द हो जाती है तो निश्चित तौर पर एक से डेढ़ साल, दो साल भी लग सकते हैं, काफ़ी पीछे ये भर्ती चली जाएगी। ठीक है, तो सभी की जांच, सभी का जो की मांग जो है वो ये होनी चाहिए कि सीबीआई जांच हो और सीबीआई जांच के बाद ही ये डिसीजन सरकार ले कि हमें किस डिसीजन पर पहुंचना चाहिए। अगर ये भर्ती वास्तव में सारे Paper Leak हुए हैं तो सरकार को चाहिए कि वो क्या करे, इस भर्ती प्रक्रिया को रद्द करे। लेकिन अगर मान लो जांच प्रक्रिया में ये पाया जाता है कि Paper Leak नहीं हुए हैं या Paper Leak हुए हैं वो कुछ ही अभ्यर्थी हैं, उनको पकड़ा जा सकता है, तो ऐसी स्थिति में भर्ती प्रक्रिया रद्द नहीं की जाए, क्योंकि जिन अभ्यर्थियों ने यहाँ पर बहुत जी जान लगाई है, बहुत मेहनत की है, उनके साथ अन्याय नहीं होना चाहिए। ठीक है, और जो अभ्यर्थी सिर्फ यही हवा में उछाल रहे हैं कि हमको टाइम मिल जाएगा पढ़ने के लिए दोबारा, हमारा ये पेपर ख़राब हो गया, हम अगली बार अच्छा कर लेंगे, तो वो केवल स्वार्थी बनकर सोच रहे हैं, खुद के विषय में सोच रहे हैं। लेकिन ध्यान रखना, जो अब अच्छा नहीं कर पाए वो आगे क्या अच्छा करेंगे। और जिन अभ्यर्थियों ने अब मेहनत की है उन्होंने कितना टाइम निकाला होगा, कैसे अपने परिवार का मैनेजमेंट किया होगा, वो खुद ही जानते हैं। ठीक है, तो वो अगर भर्ती रद्द हो जाती है तो निश्चित तौर पर वो दोबारा भी मेहनत करके वहाँ पर भी ला सकते हैं, लेकिन वो टाइम जो ख़राब हुआ है उस टाइम की भरपाई कोई नहीं कर सकता। ठीक है, तो मैं तो सिर्फ यही आपको बताना चाहता हूँ कि आपकी जो मांग है वो ये होनी चाहिए कि इसकी सीबीआई जांच हो, अच्छे से सीबीआई जांच हो, और उसके बाद जो आरोपी हैं उनको पकड़ा जाए और जो Paper Leak हुए हैं उनको रद्द किया जाए। तो आप इस बात से कितना सहमत हैं हमें कमेंट करके बताइएगा, और वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और मित्रों, मेरा बिल्कुल भी ये मकसद नहीं है कि मैं इसके बिल्कुल विरुद्ध नहीं, बिल्कुल विपक्ष में नहीं हूँ। भर्ती रद्द हो, लेकिन इस एक बिल्कुल सही मायने में होना चाहिए, अच्छे से जांच होने के बाद ही ये डिसीजन लिया जाना चाहिए, न कि सीधे हवा में। अगर जैसे कि पिछली बार हुआ था, रीट की जांच बिना जांच हुए कोई जांच नहीं हुई थी, बिना जांच हुए ही लेवल टू का जो एग्ज़ाम था उसको रद्द कर दिया गया था। क्या लेवल वन की, का Paper Leak नहीं हुआ था? तो इस, जब तक अगर जांच होती तो शायद हो सकता था कि लेवल वन का पेपर भी इसमें लीक प्रकरण में पाया जाता, ठीक है। तो ये जांच होना ज़रूरी है, इसलिए सभी अभ्यर्थी इस समय सीबीआई जांच की मांग रखें और अच्छे से सरकार के सामने इस बात को रखें और एक नया कानून बनाया जाए, इस पर सख्त कानून कार्रवाई करनी ज़रूरी है, जिससे कि आगामी भर्तियों में ऐसी, ऐसा जो ये जो ग्रोह है ऐसे हथकंडों को अपना रहा है, ये काम नहीं हो सके, ठीक है। और Paper Leak ना हो, क्योंकि Paper Leak होने से सीधा सीधा नुकसान पड़ने वाले अभ्यर्थियों को होता है, ठीक है। क्योंकि एक भी अभ्यर्थी अगर ऐसा लगता है जिसने तैयारी नहीं की है, वो केवल पेपर अपने पैसे के दम पर पेपर को खरीद करके अगर सिलेक्शन लेता है तो ये बहुत बड़ा नुकसान है सरकार के लिए नहीं, ये पूरे लोकतंत्र के लिए नुकसान है। तो इसलिए थोड़ा सा इस पर सरकार को संज्ञान लेना चाहिए। तो बस ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद ये था कि पहली मांग आपकी सीबीआई जांच की होनी चाहिए, न कि भर्ती रद्द करने की, ठीक है। तो मैं तो सिर्फ इतना ही कहूँगा कि सीबीआई जांच की मांग हो, उसके बाद जो भी सीबीआई डिसीजन देती है, सीबीआई जो भी जांच में आंकड़े लेकर आती है, उसके तहत उसके मद्देनज़र जो है वो सरकार को डिसीजन लेने चाहिए, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।